हेलो एवरीवन, मैं अभिनव खरे फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने DREAMERS ACADEMY के ऑनलाइन पोर्टल पर। आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके लिए एक बड़ी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर और एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो शायद आपको आपके एग्जाम्स में दिख सकती है। और इस बार ये न्यूज़ आई है rbi यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कल paytm पर बैन लगा दिया है। जी हां, वही paytm जिसकी केवाईसी 100 मिलियन लोगों से ज्यादा ने की है, वही paytm जिसके फास्टैग को 8 मिलियन से ज्यादा लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, और वही paytm जो इतना नॉर्मल हो गया कि आप किसी भी यूपीआई से अमाउंट रिसीव कर रहे हैं या भेज रहे हैं, जनरली बोला जाता है कि यार paytm कर देना। हाँ, सवाल यही है कि paytm करे से क्या अब paytm ना करे वाली स्थिति आ गई है। जानते हैं कि rbi ने क्या-क्या बैन इस पर लगाए हैं और क्यों या किस गतिविधि के चलते paytm को ये बैन झेलने पड़े हैं। चलिए जिक्र करते हैं, अपने आगे बढ़ते हैं इस खबर पर। तो सामने आता है कि कल rbi ने यानी 31 जनवरी को rbi ने paytm पर बैन लगा दिया है और कह दिया है कि नाइन, 29 फरवरी के बाद आपकी paytm की कुछ सर्विसेज को परमानेंटली बंद कर दिया जाएगा। यानी टेक्निकली मतलब ये हुआ कि paytm bank का आपका लाइसेंस तो कैंसिल नहीं हुआ है, लेकिन उसकी कुछ सर्विसेज हैं जिनको क्या कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। इसका सबसे बड़ा कारण बताया जा रहा है कि paytm इस बात को क्लियर करने में नाकाम रहा कि रियलिटी में उसकी ओनरशिप किन-किन हाथों में है। यहां पर सबसे बड़ा नाम और सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन जो आया वो आया एंटफिन के नाम से। एंटफिन आपकी अलीबाबा की कोलैबोरेट कंपनी है जो कि चाइना बेस है। इसको सबसे बड़ा कारण rbi ने माना है। हम लोग चाइनीज इन्वेस्टमेंट को घटाने के मूड में हैं, क्योंकि हालांकि ये कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट गवर्नमेंट ने नहीं किया है, लेकिन हर एक बॉडी इंडिया में चाइनीज इन्वेस्टमेंट को कम करने के पीछे लगी हुई है। हालांकि rbi ने 2018 से ही paytm को स्क्रूटनी पर रखा था, that means कि वहां से ये लगातार इसको ऑब्जर्व कर रहे थे। यही नहीं, अभी कुछ दिन पहले paytm पर लगभग 5.5 करोड़ का फाइन भी लगा था जो कि rbi ने ही लगाया था। लेकिन जब आपका paytm rbi की रेगुलेशंस को फुलफिल करने में फेल हो जाता है तो rbi उसके ऊपर सैंक्शन करता है और उसकी कुछ जो कोर सर्विसेज हैं उनको टर्मिनेट कर देता है और कह देता है कि 29 फरवरी के बाद से paytm bank की ये सर्विसेज आपकी एक्टिवेट नहीं रहेंगी। अगर हम इसमें बात करें तो उसमें सबसे बड़ी सर्विसेज है paytm वैलेट, जो कि आप जनरली यूज करते हैं, जिससे आप कहते हैं कि कैशबैक आता है। हालांकि अब तो कैशबैक भी नहीं आता, जो कैशबैक आपका आता था वो paytm वैलेट में ही जाता था।
तो इसका सबसे बड़ा कारण यही रहा और जो इसका सैंक्शन का बहुत बड़ा कारण बन के आया उसके पीछे एंटफिन कंपनी ही है, जिसको कहा जा रहा है कि paytm में उसके लगभग 9.89% स्टेक्स है। तो यानी कि ये जो ओनरशिप है ये कहीं ना कहीं चाइना से आ रही थी, उसी चीज को देखते हुए rbi ने इस पर क्या किया है, सैंक्शन लगाए हैं। उसके बाद ये जो सैंक्शन लगे हैं rbi पे, ये सैंक्शन लगे हैं अंडर सेक्शन 50 ए और ये है आपका बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। जब ये सैंक्शन लगते हैं तो इसके बाद paytm के जो अभी चेयरमैन हैं शर्मा जी, उनका भी स्टेटमेंट आया है और उन्होंने कहा है we will not work with Paytm payment banks, यानी कि अब हम किसी थर्ड पार्टी बैंक की तरफ जा रहे हैं, हम लोग किसी भी यानी किसी भी तरीके से पेमेंट बैंक के साथ, paytm payment bank के साथ वर्क नहीं करेंगे। और क्योंकि हम लोग जो आपके फास्टैग अगर बात करते हैं तो आपके 8 मिलियन से ज़्यादा फास्टैग यूनिट जो आपके धारक हैं वो यहाँ पर फास्टैग यूज कर रहे हैं आज की डेट में, तो वो फास्टैग सर्विसेज और बाकी other services other third party bank के जरिए चलती रहेगी। तो ये paytm की तरफ से जवाब आया है। वो कह रहे हैं कि जो भी हमें नॉर्म्स दिए गए हैं हम उन पर काम करेंगे, जो सर्विसेज बंद की गई हैं या जो सर्विसेज अभी चालू हैं। अगर बात करें कि कौन-कौन सी सर्विसेज paytm अभी भी अपना रेगुलेट करेगा, तो उसमें लोन है आपका, या उसमें जो आपका कहते हैं गोल्ड वाला जो आपको ऑप्शन दिया गया था, गोल्ड परचेजिंग सेलिंग जो भी था, ये सारी चीजें जो हैं ये एक्टिवेट रहेंगी। लेकिन उनके जो बड़े वर्किंग हैं जैसे कि वैलेट था या आपका वहां से जो आप ट्रांजैक्शन करते थे, वो ट्रांजैक्शन अब आपकी क्या कर दी जाएंगी, बंद कर दी जाएंगी। चलिए इसी के साथ अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जान लेते हैं थोड़ी सी हिस्ट्री अबाउट द rbi. अगर हम rbi की बात करते हैं तो rbi का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1 अप्रैल 1935। इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था कलकत्ता के अंदर, इसको फिर ट्रांसफर कर दिया गया 1937 के अंदर। पहले तो यह बैंक आपका प्राइवेट ओन बैंक था, लेकिन इसको नेशनलाइज किया गया 1949 के अंदर और उसके बाद से ये कंप्लीटली रन बाय दी आपका गवर्नमेंट। तो ये आपके लिए बिल्कुल मददगार वीडियो साबित होगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशंस को जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।